हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे व्यूवर्स के कमेंट आते हैं, वो ये जानना चाहते हैं कि हमें Phonepe transaction history को डिलीट करना है। जो भी दोस्तों आप फ़ोन पे के अंदर ट्रांजैक्शन करते हो, वो ट्रांजैक्शन आप डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ पर दोस्तों आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको क्लियर कर दूंगा कि आप इसको यहाँ से डिलीट कैसे करोगे। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको वीडियो को लाइक कर देना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना है। तो यहाँ दोस्तों मैं सबसे पहले फ़ोनपे को ओपन कर लेता हूँ। फ़ोनपे को दोस्तों ओपन करने के बाद अब यहाँ दोस्तों कॉर्नर में आपको हिस्ट्री का ऑप्शन मिलता है, ये देखिए, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी सभी ट्रांजैक्शन दोस्तों यहाँ पर आ जाती हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, डाउनलोड स्टेटमेंट और फिल्टर। ठीक है, दो ऑप्शन मिलते हैं आपको। यहाँ पर डिलीट करने का कोई ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। अब डिलीट करने का ऑप्शन आपको कहाँ पर मिलेगा, ये देखिए दोस्तों, आपको एक क्वेश्चन मार्क दिखाई देगा कॉर्नर में, इस पर आप क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोफाइल एंड पेमेंट्स का, इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों इस पर आप क्लिक करेंगे फिर आपके सामने दोस्तों यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आएंगे। अब यहाँ आपको ऑप्शन देख लेना है माई फ़ोन पे प्रोफाइल, ऊपर ही आपको मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों इस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने फिर यहाँ पर चार ऑप्शन आ जाएंगे माई फ़ोन पे प्रोफाइल के अंदर। यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा माई फ़ोन पे अकाउंट डिटेल्स का, इस पर आप क्लिक कर देंगे। और जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे फिर आपके सामने तीन ऑप्शन आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएंगे। अब इन तीन ऑप्शनों में से सबसे ऊपर चेंजिंग और डिलीटिंग डिटेल्स, ये ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे फिर से दोस्तों आपके सामने पांच ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ दोस्तों आप ध्यान से देखिए, सबसे नीचे आप आएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा can I delete all my payment details on PhonePe. ठीक है, यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा सबसे नीचे। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये आएगा यहाँ पर। ठीक है, अभी दोस्तों देखिए यहाँ कॉर्नर में जैसे ही आप देखोगे तो यहाँ से आ, इसकी आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हो, ये इंग्लिश में है दोस्तों। चलिए हम इसे हिंदी में कर लेते हैं जिससे कि हम अच्छे से इसको समझ पाएँ। अब जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर दोस्तों लैंग्वेज आ जाएगी, यहाँ से आप किसी भी भाषा में सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम हिंदी कर लेते हैं ताकि हम अच्छे से समझ सकें। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए लिखा हुआ क्या आता है, फ़ोन पे पर क्या मैं अपने पेमेंट की सारी जानकारी डिलीट कर सकता सकती हूँ। आरबीआई के दिशा निर्देशों के मुताबिक किसी भी पेमेंट ऐप के यूजर्स ऐप से पेमेंट जानकारी डिलीट नहीं कर सकते। दोस्तों इसका मतलब है कि आप डिलीट नहीं कर सकते, ये साफ साफ आरबीआई ने कह दिया है कि आप फ़ोन पे की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट नहीं कर सकते।
अब नीचे दोस्तों पढ़िए क्या लिखा हुआ है, महत्वपूर्ण, फ़ोन पे पर आपकी पेमेंट की सभी जानकारी पूरी तरह से सुरक्षित है और इसे कभी भी तीसरे पक्ष के साथ शेयर नहीं किया जाएगा। दोस्तों ये एप्लीकेशन जो फ़ोन पे है ये कभी भी आपके ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को किसी तीसरे व्यक्ति के साथ आपकी इसको साझा नहीं करेगा, किसी को भी शेयर नहीं करेगा। लेकिन अगर आप इसे खुद से शेयर करना चाहते हैं तो खुद से तो कर सकते हैं दोस्तों, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आप ध्यान से सुन लीजिए, आप इसकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को नहीं डिलीट कर सकते। ये आरबीआई के दिशा निर्देशों के मुताबिक है दोस्तों, इसको आप नहीं हटा सकते। तो आज आप ये समझ लीजिए दोस्तों कि आप इसे कभी भी यहाँ से डिलीट नहीं कर सकते, लेकिन आने वाले टाइम में दोस्तों हो सकता है आरबीआई इसको लागू कर दे और आप फ़ोन पे से अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट कर पाएँ। लेकिन अभी दोस्तों ऐसा इसमें कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा डिलीट करने का। तो परेशान होना बंद कीजिए, आप कितनी भी वीडियो देख लोगे यूट्यूब पर, लेकिन आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा दोस्तों, यही आपको देखने को मिलेगा। आप कभी भी इसको डिलीट नहीं कर पाएंगे क्योंकि दोस्तों ये इसकी अनुमति देता ही नहीं है। इस एप्लीकेशन ने दोस्तों, फ़ोन पे एप्लीकेशन ने इसमें वो ऑप्शन दिया ही नहीं है। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दे और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दे, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।